अगर आपके किसी ने जादू कर दिया है, काला जादू कर दिया है, ये उपाइए कीचे, वो उपाइए कीचे. तो मैं आपसे जाना चाहते हैं कि Black Magic होता है के लिए. Black Magic नाम की चीज होती है, यह हमारे शरीर के अंदर की जो उजा ना ये सच में जो गीता में लिखा है इक सोशन पीड़ा पिश्से डादा कॉइह कोई कॉमन चीज चल रहे है वह भी किसे ने जादू कर दिया है ये उपए केजी को ईपाई कीजी तुमें अब इस जा रहे होगते और प्लाक माजििक होता है कि नहीं चालता हूं कितने कि मेरे मेरे 4 तार ना जब करें उनके आगे के रिष्टेदारी भे जानती होटी दोर से जानती हैं・ उनके सार्ण सार्ण sub-षाल है, पास, पास, उनका इन में से किस को देखा जाดocy टोना करते हूं? मेरे घर में तो मेरे किसी को नहीं देगा तरही रिष्टेदारी भे तेखा? नहीं कभी ने देखा ने तो दुनिए गाओं बेन जेनरली लोग कहते हैं कि काला जाद हो जागा इसके घर पे मत खाओ उसके घर में मत का मैंने सुनी है मैंने कभी खुद इंप्लिमेंट नहीं किया चुकि मैं बिलीव नहीं है यह जहर है जो फैला दिया गया स्वार्थी लोगों मैं आज इसका पूरा खिलासा करता है जब कोई जोच्छी नहीं होता है जब कोई शक्तियों वाला बावा नहीं होता है और वो निकम्मा कहीं से भी कुछ नहीं कमा सकता ना वो फिर एक सादू का बेंदर के बैठता है तो वो तो अपनी मानसिक्ता से लड़ रहा था और सा जालच है खाने के लिए पैसे नहीं जूरते पूरी करने के लिए पैसे नहीं सामने वाले से पैसे भी लेने है अब उसको और कुछ नहीं समझाया उसने का तेरे ओपर किसी ने कुछ कर दिया है तेरे ओपर भूत का साया है भूत तो नजराता नहीं साया है तेरे को किसी न एक जिन जिसने बाङ्ध रख रखा है अश्गा है अगर वह इतनी परफ बड़ी ऐन ciक Integ來 है अगर यह में तो उसकी निशाने दे आगर वह इतनी बड़ी पड़ी ताकत है उदोब अब भुले भाले लोग यह तो बानते नहीं, यह मान जाते हैं हम पर तिसीर कुछ कर रखा है, अब कुछ कर रखा है, अब उसको तो उसकी रिष्यदारी नहीं पता, पडोस नहीं पता, इसकी दुश्मनी किस से यह नहीं पता, सबसे असान तरीका, तेरे नहीं कोई रहती है इसके यहां पे पोई निशान होना चाहिए वह फलानी हिना प्रणय साथ़ान है वसी नहीं ठाथ है। की नानदे लग रही है। जो पहनान होका है। उस तरह से करके व्यह वखके और यह करके परिवार के परिवार के बाद हो रहे हैं। और उनका क्या looks? जितनी दिर में जितने वो पैसे देगे बस उनकी वो कपाई उनका वो दिन चल गया इसकी जिंदगी बरबाद हो इसके रिष्टदारी बरबाद हो ये सब को चल रहा बड़ा दुनिया में अधर ये ब्रांतिया हैं जो फेलाई जारे ब्रांतिया है और ना काबिल लोग जो में आई हुए हैं उनकी ये करने हैं समगे इदर ये हो गया ये एक हिसा हो गया ब्लैक मैजिक नाम की चीज होती है पर एक ब्लैक मैजिक करने वाला इनसान बेटा दस्यों साल आग में तपा हुआ होता है और तरह तरह की चीजे वो इसने की होती है लेकिन जिस दिन वो किसी पे भी कुछ भी करना बंद कर देता कि यह नहीं किया जासकाद उसके लिए बाए हाषन का ख्यलाा वो करना लेकिन वो कभी दीकर और 200 पांशों हजार दस जार भीस जार लाख रूप्ये के लिए तो बिलकुल बेटाओ उसकी इतनी तपस्या जिसको नोटों से तोला ही नहीं जा सकता ये तपस्या करने के पीज उसकी वो मंशाई हट गई पैसा कमाने की वो अपने आप में तरफ्त हो जाता है वो समय गें ना और अपनी छोटी छोटी जूर्तों को पूरा करता हो अब बड़े सहे शक्ति के साथ जीवन बिताता है उसको पैसे का लाला चीदी होता है ऐसे लोग है जानता भी है लेकिन जो पैसा कमा रहे हैं कि बेटा यह तान तरीक नहीं होते है वह फार्जिखी नहीं झाल कि और यह है लेकिन यह उपरी शक्तियों की बात करें यह है यह हमारे शरीर के अंदर की जो उजा ना यह सच में जो गीता में लिखा है कि इनसान मरता है आत्मा नहीं मरती लेकिन अब आत्मा को भी सीन है आत्मा ये तीन पर काई इनको तीन कैटेगरी में रखा गया ए बी और सी जो सी कैटेगिन की आत्मा है वो धर्ती पर ए यह वही है अत्रप्त लोग जो न जीते न जीन देते हैं घर पे जिनको समझाया नहीं जा सकता जिनको सैटिसवाई Kanye किया जा सकता जिन्होंने कुछ करना नहीं और दूसरे के किये में कमी निकाल लिए सारी सी क्लास आत्माई हैं यही रह जाती है दूसरे वह लोग है जो compromise करना जाते जो फैमिली के अंदर भाई को बहन लगने से बचाते है जो ज know और एक क्लास आत्माहि कौन है जो आज धरती पे भी सैंकडो करमचारीयों को गजो रोजी रोटी दे रहा है उसका मांचार तेतना बड़ा हो गया है कि वो किसी की छोट छोटी गलतियों के परवाई नहीं करना बस उनको चलाई जा रहा है नौकरी भी देर तक दिये जा रहा जब टो गाउट है। उसलिए ईशार है पूट है यह सच में बादलों के पार रहती का वह इनका स्थान माईर्ञ जिसको चु Mental ऑर ये वहाँ रहती है यह नीचे पड़ी होगी, वहाँ पीपल पे लटकी हुई होगी, वहाँ खेत के रास्ते में होगी, अब इनको मौका चाहिए, जो कमजोर ग्रहों का हो न, बस उसको चिपक जाती है, वहाँ पर आ करके यहाँ एक अच्छे तांत्रिक मिलते हैं, जो बड़ी धक्के खाने के बाद कोई म अब बड़ी बात सुनोगे, कभी किसी ने भगवान को देखा है, नहीं गुरुजी क्योंकि भगवान हमारे अंदर है, हमारे आत्मों में यह कहा जाता है, नहीं बटा, सुना है अभी, यह जो एक लास आत्में उपर बैठी हुई है, यह सच में भगवान जितनी ताकत लि वो जो दिल से रो रहा होता है, जिसने सच में वो सच का हम ही होता है, उसको वो सच मिल नहीं रहा होता है, जब वो रो रहा होता है ना, तो यह बी क्लास आत्में मैसेज लेके जाती यह क्लास के पास, कि फलाना बहुत टोट शुका है, कहीं उसका विश्वास ना उरसा है, तो उस दिन वो एक क्लास आत्मा धर्ति पे आके उसकी मुद्स का दही है इसको कहते है भगवान ने सुने लिए अब तुमारे लिए तो वह भगवान ही है, रूप तो तुम्ने देखा नहीं लेकिन ये जो ऊपर बैठी हुई है इनके लिए ब्रह्मा विश्नु महेश एक ही है इनके लिए जीजस और अल्ला एक है इनको कोई फरक है ये जो एक दूसरे के लिए धर्ती पर रहके कट मर रहे हैं ना मेरा ये भगवान मेरा ये भगवान ये सारी सी क्लास आते हैं भी क्लास वाले को भी इससे बतलब नहीं है और एक क्लास वाले को भी बतलब दिया सिर्फ सी क्लास वाले को बतलब है ये भगवान मेरा तू कैसे बोला